और बारवी संप्लिमेंटरी एक्जाम रिजल्ट को लेकर अब तक की सबसे बड़ी अपडेट तो प्यारे बच्चों जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है कि दसवी और बारवी संप्लिमेंटरी एक्जाम हैं वो आपके complete हो चुके हैं अब बच्चों को इंतजार है कि आखिर हमारा जो result है वो कब तक जारी किया जाएगा किस date को हमारा जो result है वो declare किया जाएगा तो आज के इस वीडियो में में आपको दसवी और बारवी का जो supplementary exam हुआ था जिन बच्चों ने दसवी और बारवी supplementary exam दिया है और उन बच्चों को अब इंतजार है कि हमारा जो result है आखिर किस date को जारी होगा तो इस वीडियो के अंदर में आपको एक confirm date बताने वाला हूँ और उसी date के according आपके जो result है वो declare किया जाएगा जारी किया जाएगा तो वीडियो को आपको complete देखना है और वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी बच्चों से मेरे एक request है यदि अभी तक आपने हमारी channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लिजिए और साथ में notification bell को press कर लिजिए ताकि इस परकार की कोई भी update आपसे miss ना हो तो प्यारे बच्चों हम बात करें बारवी supplementary exam तो बारवी supplementary exam का जो result है जैसा कि आप सभी को पता है Google में आपको search करना है राजस्तान बोर्ड की जो official website उस पर आपको आना है और यहाँ पर news update जो लिखा हुआ है news update में आपको supplementary exam 2023-24 का जो result है यहाँ पर आपको मिलने वाला है अब किस date को आपका जो result है वो जारी किया जाएगा तो इस वीडियो के अंदर में आपको एक confirm date बता रहा हूँ उसी date के according आपका जो result है वो जारी किया जाएगा तो सबसे पहले हम बात करें 12 वी supplementary exam की तो जिन बच्चों को 12 वी के अंदर किसी भी subject के अंदर supplementary मिली है और उस subject का आपने exam दिया तो उसका जो result है आकिर को आएगा तो किस date को आएगा तो हम बात करें आपके यहां पर 26 यानि 26 अगस्त को 12 वी का supplementary exam का जो result है वो जारी किया जाएगा यह confirm date है और इसी date को आपका जो result है वो गोसित होगा जारी होगा अब हम बात करें बच्चों आपके दस्वी बोर्ड के supplementary result की तो दस्वी का जो supplementary exam का जिन बच्चों ने दस्वी के अंदर supplementary आई है और उन्होंने अपना exam दिया है अब उनका जो result है वो किस date को आएगा तो एक confirm date मैं 10th के बच्चों को भी बता रहा हूँ यहाँ पर और उसी date को दस्वी का जो result है जो result है वो जारी होगा तो यहाँ पर हम बात करें एक सितमबर वो यानि एक सितमबर को आपके दस्वी supplementary का जो result है वो जारी होगा तो एक सिप्तंबर के आपके यहां पर रिजल्ट जारी करने की जो डेट है वो confirm डेट है और इसी डेट के according आपका रिजल्ट है वो जारी होगा यहां पर सबसे बड़ी अपडेट है यह दसवी और बार वी संप्लिमेंटरी एक्जाम रिजल्ट को लेकर अगर आपको यह अपडेट अच्छी लगे तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ सेर करें ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें और चैनल पर आप नहीं हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में नोटिफिकेशन बैल को प्रेस कर लिजिए ताकि इस परकार की कोई भी अपडेट आप से मिसना हो